ऑलराइट गाइस, आप लोगों ने PHP की इस playlist को बहुत सारा प्यार दिया और मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना ये चाहता हूँ कि हम लोग अब करेंगे क्या, PHP में आगे बढ़ेंगे, अपने ऊप्स के कॉन्सेप्ट्स को आगे लेकर जाएंगे, समझेंगे अच्छी तरह से और उसके बाद डेफिनेटली हम लोग काफ़ी कुछ सीख जाएंगे। अब PHP में यहाँ पर मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाकर तो दिखा दिए हैं और आप लोगों ने काफ़ी पसंद भी करा है इसको। तो अगर आप लोगों ने ये playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो मैं कहूँगा यहाँ क्लिक कर लो आप लोग और यहाँ क्लिक कर लो इसको सेव करने के लिए, इस पेज को कर लो बुकमार्क, अपने पास रख लो ऊपर। और अगर आप लोग इस तरह का एनवायरनमेंट बनाओगे अपने ब्राउज़र में तो आपका जो लर्निंग एक्सपीरियंस होगा वो बहुत अच्छा होगा। आप ज़रा खुद ही सोचो, जो एंटरटेनमेंट है उसको बुकमार्क करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एजुकेशन को बुकमार्क करने की ज़रूरत है। इसीलिए मैं चाहूँगा कि आप सब लोग इस playlist को बुकमार्क कर लेना। चलो ये बात हो गई बुकमार्क वगैरह की। अब हम लोग यहाँ पर एक नई फाइल बनाएंगे जल्दी से बिना टाइम को वेस्ट करते हुए। और मैं यहाँ पर आप लोगों को एक स्निपेट बनाकर दिखाना चाहता हूँ। और हो सकता है कि बहुत सारी एक्सटेंशन है मार्केट में जो कि ऑलरेडी ये देती हों, लेकिन मैं आप लोगों को ये चीज़ दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर कि आप लोग अपना यूज़र स्निपेट किस तरह से बना सकते हो। तो आप VS Code में इस केयर आइकन पे क्लिक करो और उसके बाद आ जाओ आप यूज़र स्निपेट्स में, और इसके बाद आप लोग यहाँ पर लिख दो PHP। अब देखो यहाँ पर PHP आ गया लिखकर। अब यहाँ पर होता क्या है कि आप लोग स्निपेट्स बना सकते हो। अब स्निपेट का क्या मतलब होता है, सुनने में बड़ा डरौना सा लगता है। कुछ चीज़ें होती हैं यार सुनने में डरौनी सी लगती हैं, होती कुछ नहीं है। अब जैसे प्रिंट टू कंसोल करके इन्होंने एक स्निपेट बनाया हुआ है, ठीक है, और इन्होंने यहाँ पर बताया है पूरा कि कैसे स्निपेट बनाना है, लेकिन मैं किस लिए हूँ, मैं आपको बताने के लिए हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको अनकमेंट करो, जितना मैंने अनकमेंट किया है देख लो कितना सेलेक्टेड है और कितना अनकमेंट किया है। और सेव करने के बाद अब यहाँ पर देखो, अब अगर आप लोग यहाँ पर पढ़ोगे, यहीं पर लिखा होता है, कहीं पर मैं ढूंढ रहा हूँ कि each snippet is defined under snippet name and has a prefix body and description. जो प्रीफिक्स होता है ये बोल रहे हैं वो आपके स्निपेट को ट्रिगर करने का काम करता है। यानी कि जो भी मैं यहाँ पर प्रीफिक्स में लिख दूंगा, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर लिख दिया PHP boilerplate, ठीक है, और ऑब्वियसली कंसोल डॉट लॉग नहीं मैं लिखूंगा यहाँ पर, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से लिखूंगा, ये लिखूंगा, क्वेश्चन मार्क लिखूंगा, PHP लिखूंगा, और उसके बाद मैं वापस से क्या करूँगा कि इसको बंद कर दूंगा PHP को, और इसके बीच में मैं क्या लिखूंगा, तो मुझे क्या करना है यहाँ पर, ये जो मैंने लिस्ट बनाई है बॉडी में, ये मेरी PHP की, ये मैंने इतना चाहता हूँ कि मेरा आ जाए। फिर अगली लाइन में मैं चाहता हूँ यहाँ पर कि मैं आ जाऊँ। डॉलर वन का मतलब है आपका कर्सर आएगा फर्स्ट टैब पर, डॉलर टू का मतलब है आपका कर्सर आएगा सेकंड टैब पर। अब इस चीज़ को देखो समझना बहुत ज़रूरी है। देखो मैंने यहाँ पर इसको PHP boilerplate दिया है, डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ इसको boilerplate code for PHP, लेकिन ये वो चीज़ है जो कि आप टाइप करोगे और आपका जो है ये इस तरह से आ जाएगा। तो चलो इसको टेस्ट कर लेते हैं। मैंने सेव किया इसको और यहाँ पर मैं इसको ज़रा रीस्टार्ट करता हूँ।
मैं इस 80.php को रीस्टार्ट करता हूँ और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ PHP boiler plate और ये नहीं आ रहा है। तो अब यहाँ पर अगर आप लोग देखो कि ये PHP boiler plate काम नहीं कर रही है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से PHP लिख दूँ और यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क लगाना पड़ेगा, तो आप लोग देखो ये अचानक से काम करने लग गई बॉयलर प्लेट। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये बॉयलर प्लेट मेरी यहाँ पर मैं बॉयलर प्लेट लगाने के लिए लिख रहा हूँ। तो देखो मैं आपको बताता हूँ कि जो आपका PHP कोड होता है, जब आपका PHP ब्लॉक्स के अंदर होता है तब तो वो PHP कोड कंसीडर किया जाता है, लेकिन जब आपका PHP कोड PHP ब्लॉक्स से बाहर होता है तब वो HTML कंसीडर किया जाता है, वो PHP कंसीडर नहीं किया जाता है। तो आपको ये स्निपेट डालना पड़ेगा HTML के अंदर, तो HTML स्निपेट में डालना पड़ेगा हमको ये। तो मैं इसको कॉपी करूँगा, यहाँ से कमेंट आउट करूँगा और यहाँ पर यूज़र स्निपेट्स में मैं आ जाऊँगा कहाँ पर, HTML में, और HTML यूज़र स्निपेट्स में इसको डाल दूंगा मैं, सेलेक्ट करके ये हटाकर ये डाल दूंगा इस तरह से, ठीक है। और मैं कितने भी स्निपेट्स यहाँ पर लगा सकता हूँ, जैसे मैंने ये स्निपेट लगाया एक, मैं कितने भी स्निपेट्स यहाँ पर लगा सकता हूँ। तो अभी देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं। हाँ ये काम कर रहा है। तो PHP बॉयलर प्लेट मैंने यहाँ पर इस तरह से लगा ली है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा एको हेलो वर्ल्ड, और आप लोग यहाँ पर देखो एको हेलो वर्ल्ड लिखने के बाद अगर मैं आ जाऊँगा अपने ब्राउज़र में और उसके बाद मैं लिखूंगा लोकल होस्ट स्लैश ऊप्स, कहाँ है ऊप्स, और उसके बाद slash eighty dot P H P obviously. तो ये देखो हेलो वर्ल्ड लिख कर आ गया। तो ये स्निपेट्स बनाने का एक तरीका था। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि P H P dot JSON में स्निपेट्स काम नहीं कर रहे हैं, H T M L dot JSON में काम करेंगे, क्योंकि आपका जो ब्लॉक्स के बाहर वाला कोड है और वो पी एच पी कोड माना ही नहीं जाता है, वो एच टी एम एल कोड माना जाता है। तो आप एच टी एम एल में ये पी एच पी का ब्लॉक इंसर्ट करना चाहते हो तो आपको H T M L dot JSON में डालना पड़ेगी वो चीज़, ठीक है। सो आई होप कि ये आपको समझ में आ गया होगा और आपका जो काफ़ी टाइम है वो बचाएगा। और वंस अगेन अगर आप लोगों ने नहीं सुना तो P H P boiler plate वापस से टैब लगाऊंगा तो यहाँ पर आऊँगा दूसरी जगह पर। तो जो डॉलर वन डॉलर टू होता है यूज़र स्निपेट में, वो क्या होता है, dollar one dollar two user snippet में हमारे टैब की लोकेशन होती है। तो मैं अगर यहाँ पर एक बैक स्लैश टी लगा दूँ, यहाँ पर भी एक बैक स्लैश टी लगा दूँ, तो अब देखो यहाँ पर अगर मैं लिखूँगा ये स्निपेट तो देखो मेरा यहाँ पर एक टैब आ गई। अब मैं वापस से अपनी जब टैब दबाऊंगा तो ये देखो मैं यहाँ पर आ गया। तो ये डॉलर वन डॉलर टू वो जगह होती हैं जहाँ पर मैं टैब दबाकर पहुँचूँगा। अगर मान लो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं लिखता मान लो दस बहाने, ठीक है, और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखता नहीं समथिंग दस बहाने, ठीक है, तो मैं यहाँ पर डॉलर टू जहाँ लिखा है वहाँ पर आऊँगा। तो देखो मैं यहाँ पर अगर P H P boiler plate लिखूँगा तो ये देखो मैंने यहाँ पर डॉलर वन लिखा, यानी कि पहला कर्सर की पोजीशन, फिर टैब दबाऊंगा तो सीधे मैं वहाँ आऊँगा जहाँ डॉलर टू था। तो dollar one dollar two dollar three आपके टैब की लोकेशन है। तो कभी कभी आप चाहते हो कि आप स्निपेट लिखो, फिर टैब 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 दबा के आप लोग चेंज करो, तो आप इस तरह से जो स्निपेट्स है वो बना सकते हो। लेकिन यहाँ पर ये क्योंकि सेंस नहीं बनाता इसलिए मैं ये डॉलर टू को पूरा ही हटा दूंगा, मैं सिर्फ डॉलर वन चाहता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर इस तरह से PHP की बॉयलर प्लेट लगाऊँ और यहाँ पर अब तक PHP का कोड लिखना चालू कर दूँ। सो I hope कि आप लोग को ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, ठीक है। Back to object oriented programming, यार काफ़ी हमने ऑफ टॉपिक बात कर ली। Object Oriented Programming में आज हम देखने वाले हैं एक्सेस मॉडिफायर्स। अब ये एक्सेस मॉडिफायर्स क्या होते हैं? Access modifiers in PHP, ठीक है। क्या होता है एक्सेस मॉडिफायर्स, चलो बात कर लेते हैं। Access modifiers public, private, protected होते हैं। अगर आपने पिछले वीडियोस देखे हैं तो आप देख रहे होगे मैं पब्लिक लिखे जा रहा था, कह रहा था पब्लिक नेम, पब्लिक सैलरी, लेकिन मैं फंक्शन में कुछ लिख नहीं रहा था। आप लोग सोच रहे होगे कि यार ये क्या, ऐसा क्यों किया जा रहा है, यहाँ पर पब्लिक अगर लिख रहे हो ऊपर तो नीचे भी लिख लो पब्लिक। तो देखो वो जो फंक्शंस होते हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट पब्लिक होते हैं, जो मेथड्स होते हैं क्लास के अंदर वो बाय डिफ़ॉल्ट पब्लिक होते हैं। लेकिन ये जो वैल्यूज़ हैं हमारी प्रॉपर्टीज़, वेरिएबल्स हैं जिसको प्रॉपर्टीज़ बोलते हैं क्लास के अंदर, और वो बाय डिफ़ॉल्ट आपके पब्लिक नहीं होते हैं। मेरे कहने का मतलब आप समझो। बहुत सिंपल सी क्लास यहाँ पर बनाऊंगा, लिखूंगा क्लास एम्प्लॉई, और एम्प्लॉई का एग्जाम्पल हमेशा लेता हूँ मैं। आपने अगर कोई और कोर्स देखा होगा आप सोचते होगे कि यार तो एम्प्लॉई का एग्जाम्पल लेकर समझाता है सब कुछ, तो यार समझ में ही बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर देखो अगर मैंने नेम हैरी कर दिया यहाँ पर, और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक मेथड बना दिया, और मैं यहाँ पर मेथड बना रहा हूँ फंक्शन शो नेम, और शो नेम के अंदर मैं क्या करूँगा, लिखूँगा एको और लिखूँगा डॉलर this arrow name, यानी कि मैं इस ऑब्जेक्ट का नाम प्रिंट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो सिंटैक्स एरर आ रहा है, ये कह रहा है T variable expecting function T function और कांस्टेंट टी कांस्टेंट। तो मुझे नहीं पता ये क्यों आ रहा है एरर, लेकिन अभी हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, इसका लिखेंगे dollar Harry is equal to employee, ठीक है। तो जिस तरह से हमने यहाँ पर बनाया था अपना ऑब्जेक्ट, उसी तरह हम लोग यहाँ पर भी बनाएंगे। और न्यू तो लगाना भूल मत जाना आप लोग गलती से भी, ठीक है, न्यू एम्प्लॉय, और उसके बाद इसको मैं कर दूंगा सेव। सो गाइस अब यहाँ पर इस एरर की बात कर लेते हैं कि ये यहाँ पर हमको इस तरह से सिंटैक्स एरर क्यों दिखा रहा है। तो देखो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम कोई भी एक्सेस मॉडिफायर यूज़ नहीं करते हैं, जैसे कि मैंने बोला, तो बाय डिफ़ॉल्ट एक्सेस मॉडिफायर आपका पब्लिक होता है। लेकिन जब हम यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ डिक्लेयर करते हैं तो हमें यहाँ पर बताना पड़ता है क्लास के अंदर कि हम प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर रहे हैं वैर कीवर्ड की मदद से। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा var dollar name is equal to Harry, और ये सिंटैक्स एरर जो है वो चला जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर इसको ओपन करूँ आप लोगों के सामने स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट हो चुकी है अच्छे से। और इसको देखने के लिए हम लोग यहाँ पर एको कराएंगे डॉलर हैरी और उसके बाद हम लोग यहाँ पर लिखेंगे नेम, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूँगा डॉलर हैरी का नेम, ठीक है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा था कि जो हैरी है उसकी सैलरी, उसी तरह हम यहाँ पर लिखेंगे हैरी का नेम। और अभी इसको रिलोड करेंगे तो देखो यहाँ पर नेम लिख कर आ गया है। तो मैं यहाँ पर चाहे वार लिखूँ या पब्लिक लिखूँ, मैं इसको एक्सेस कर सकता हूँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर जो पब्लिक, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड है वो तीन तरह के एक्सेस मॉडिफायर्स होते हैं। तो पब्लिक, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड, ठीक है। अब ये तीन तरह के जो हमारे पास एक्सेस मॉडिफायर्स होते हैं, हमें इसमें क्या करना है कि इनको समझना है। तो पब्लिक बाय डिफ़ॉल्ट होता है, बस याद रखना कि जब भी आप एक वेरिएबल बना रहे हो तो आप वैर या पब्लिक यूज़ करो, और फंक्शन में भी आप पब्लिक लिखो या ना लिखो बात बराबर ही है। मैं अगर लिख भी दूँ यहाँ पर, मैं ज़रा यहाँ पर एक मल्टी लाइन कमेंट बना देता हूँ या फिर सेलेक्ट करके इसको कमेंट आउट कर देता हूँ और इसको रिलोड करूँ तो देखो मुझे कोई भी एरर नहीं मिला, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ देखो कि अगर मैं यहाँ पर हैरी का नेम प्रिंट कर रहा हूँ इस तरह से डायरेक्टली, अगर मैं इसको प्राइवेट बना दूँ और उसके बाद ये करने की कोशिश करूँ तो मुझे एरर मिलेगा। ये कहेगा कि यार आप एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो एक प्राइवेट प्रॉपर्टी, प्राइवेट प्रॉपर्टी आप एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो और ये गलत बात है। प्राइवेट प्रॉपर्टी एक्सेस नहीं करनी चाहिए किसी की भी, अपनी कर सकते हो किसी और की नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो PHP में हमारी जो private dollar name is equal to Harry था वो उसका हक सिर्फ मेंबर फंक्शन को है। यानी कि अब अगर आप प्रिंट करना चाहते हो हैरी का नाम तो आपको कोई फंक्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा और ये काम नहीं करेगा। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ this will not work if Harry is private, ठीक है। और अगर हैरी प्राइवेट है तब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा डॉलर हैरी का शो नेम, ठीक है। आपको ये फंक्शन रन करना पड़ेगा क्योंकि आपको इस फंक्शन को रन करने की परमिशन है, लेकिन आपको इस प्रॉपर्टी को डायरेक्टली एक्सेस करने की परमिशन नहीं है। तो अब मैं अगर इसको यहाँ पर रिलोड करूँ तो देखो हैरी यहाँ पर प्रिंट हो गया, ठीक है। I hope कि ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आप लोगों को। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो प्राइवेट होता है वो सिर्फ क्लास के अंदर के फंक्शन ही एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन अगर मैं फंक्शन को भी प्राइवेट बना दूँ तो क्या होगा, तो क्या मैं ये फंक्शन रन कर पाऊंगा? ऑब्वियसली not, मैं नहीं कर पाऊंगा। देखो आप लोग, मैं इसको रिलोड करूं तो ये कह रहा है आप प्राइवेट मेथड को रन कर रहे हो। तो ये क्यों किया हमने, हमें कब ज़रूरत पड़ सकती है ये सब चीज़ें करने की, मैं आराम से आपको बताता हूँ, मेरी बातों को ध्यान से सुनना। तीन तरह के एक्सेस मॉडिफायर्स हमने देखे, पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड। अगर आप कुछ नहीं यूज़ करते हो, आप सिर्फ वैर यूज़ आपको करना पड़ेगा, वरना आपको पब्लिक यूज़ करना पड़ेगा अगर आप प्रॉपर्टीज़ में प्रॉपर्टीज़ बनाना चाहते हो, ठीक है, सिंपली प्रॉपर्टीज़ अगर आप लोग बनाना चाहते हो तो। लेकिन अगर आप लोग फंक्शंस बना रहे हो तो आप बिना इसके भी लिख लोगे और बाय डिफ़ॉल्ट फंक्शन आपका पब्लिक होगा। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि by default the function, by default the functions are treated as public, ठीक है। और ये लाइन मैं यहाँ लिखता हूँ, थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा आप लोगों को, ठीक है। फंक्शंस आर, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रॉपर्टीज़ एंड मेथड्स, फंक्शन नहीं, अब हम मेथड्स बोलेंगे क्योंकि हम ऊप्स में बात कर रहे हैं इसकी। फंक्शन की ऊप्स कॉन्टेक्स्ट में बात जब की जाती है तो वो फंक्शंस नहीं, वो मेथड्स होता है, ठीक है। तो by default properties and methods are treated as public, लेकिन आप उनको प्राइवेट और प्रोटेक्टेड भी बना सकते हो। तो प्राइवेट का मतलब क्या है? प्राइवेट का मतलब आ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, private properties and methods can only be used by or rather accessed by the by other member functions of the class, ठीक है। तो प्राइवेट प्रॉपर्टीज और मेथड्स आपके एक्सेस किए जा सकते हैं दूसरे मेंबर्स के द्वारा, ठीक है। तो ये है आपका प्राइवेट। अब प्राइवेट आप फंक्शन को भी बना सकते हो, आप प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी बना सकते हो। अगर आपने फंक्शन को प्राइवेट बना दिया तो आप उसको बाहर से यूज़ नहीं कर सकते। हम जनरली क्या करते हैं, प्रॉपर्टी को प्राइवेट बनाते हैं, ये हम जनरली प्राइवेट बनाते हैं। और अगर आप किसी सी प्लस प्लस जैसी लैंग्वेज में जाओ तो वहाँ तो बाय डिफ़ॉल्ट प्राइवेट ही होती है प्रॉपर्टी, लेकिन यहाँ पर हमको बनानी पड़ती है प्राइवेट। तो बाय डिफ़ॉल्ट आपने प्राइवेट बनाई प्रॉपर्टी, अब आप डायरेक्टली ये नहीं आप यूज़ कर सकते क्योंकि हैरी प्राइवेट है, ठीक है। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं, ये यूज़ कर सकते हैं क्योंकि जो शो नेम फंक्शन है ये पब्लिक है और आप इसको डायरेक्टली रन कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए। तो आपने यहाँ पर देखा कि आप डायरेक्टली इसको रन कर सकते हो और प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ और methods can only be accessed by other member functions of the class, लेकिन पब्लिक प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये प्रोटेक्टेड क्या है, ये प्रोटेक्टेड क्या चीज़ है? चलो पब्लिक समझ में आया, प्राइवेट भी समझ में आया कि यार डायरेक्टली नहीं कर सकते, क्लास के अंदर ही अंदर मामला चलेगा, यहाँ पर आप बाहर से प्राइवेट की बात नहीं कर सकते, वो अंदरूनी मामला है। प्राइवेट को आप कुछ ऐसा समझ लो जैसे कि मान लो आप Facebook डॉट कॉम जैसी वेबसाइट विजिट कर रहे हो, अब उस फेसबुक डॉट कॉम को जब आप विजिट कर रहे हो तब क्या आपको उनकी इंटरनल एपीआई से कोई मतलब है कि वो इमेज प्रोसेसिंग के लिए कौन सी एपीआई यूज़ कर रहे हैं, वो आपको मान लो आपका डेटा स्टोर करने के लिए कौन सा डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं, वो सब उनका प्राइवेट मामला है, तो वो आपको नहीं दिखाएंगे वो सब चीज़ें। वो इंटरनली जो आपके, जो आप यूज़ कर रहे हो डायरेक्टली उनके जो एपीआईज हैं वो आपस में बात कर सकती हैं एक दूसरे से, लेकिन आप डायरेक्टली उनकी इमेज प्रोसेसिंग एपीआई यूज़ नहीं कर सकते। आप उस ऐप के अंदर यूज़ कर सकते हो, आप इंस्टाग्राम के अंदर फिल्टर यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप डायरेक्टली वो एपीआई यूज़ नहीं कर सकते उनकी। तो ये सारी चीज़ें जो है आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए। तो पब्लिक समझ में आया, प्राइवेट भी समझ में आया, ये प्रोटेक्टेड क्या है? तो पब्लिक अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा can be accessed from anywhere, प्राइवेट की बात करें, इसको मैं बोलूँगा can only be accessed from within the class, ठीक है, ओनली। और उसके बाद प्रोटेक्टेड क्या चीज़ है इसके बारे में बात करते हैं। अब प्रोटेक्टेड ढंग से तो तब समझ में आएगा जब इनहेरिटेंस आप लोग पढ़ोगे सही से, लेकिन प्रोटेक्टेड की बात करता हूँ। प्रोटेक्टेड बिल्कुल प्राइवेट की तरह है, एक्सेप्ट कुछ इनहेरिटेंस में इसमें चेंजेस आएंगे। जैसे कि ये जो चीज़ है, जो भी प्राइवेट, सॉरी जो भी प्रोटेक्टेड मैंने बना दी प्रॉपर्टी या मेथड, वो एक्सेस की जा सकती है विद इन द क्लास और डिराइव्ड फ्रॉम दैट क्लास, जो भी है। तो यहाँ पर can be accessed from within the class and from derived class. अब आपको ये डिराइव्ड क्लास क्या होता है, डिराइव्ड क्लास, ठीक है। तो डिराइव्ड क्लास आप लोग पूछोगे मुझसे तो मैं आपको अभी ये बताऊंगा कि इनहेरिटेंस में पढ़ेंगे, लेकिन आपको एक आइडिया दे देता हूँ। जैसे कि एक क्लास है एम्प्लॉई, अब मैं एम्प्लॉई के मेथड्स को रखते हुए एक नई क्लास बनाना चाहता हूँ जिसमें मैं प्रोग्रामर नाम की क्लास बनाना चाहता हूँ, जिसमें बेसिक एम्प्लॉई के सारे प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स होने वाले हैं। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ कि कुछ और प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स हैं जो कि मैं ऐड करना चाहूँगा। तो मैं क्या करूँगा कि जो मेरी एम्प्लॉई क्लास है मैं उससे इनहेरिट करके एक प्रोग्रामर क्लास बना दूंगा, और उस प्रोग्रामर क्लास के अंदर मुझे और भी जो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो डालना है, वो मैं डाल लूँगा, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे इनहेरिटेंस में अच्छे से कि किस तरह से इनहेरिट की जा सकती हैं PHP में क्लासेस, और अच्छे से सीखेंगे उस सब चीज़ों को। आ, लेकिन आई होप कि आप लोगों ने जो है ये वीडियोस एंजॉय किए होंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको एक्सेस ज़रूर कर लेना, और उसी के साथ साथ इसको बुकमार्क और सेव भी कर लेना। काइंडली प्लीज़ वीडियोस को लाइक ज़रूर करते रहा करें। अगर आप लोग वीडियोस को लाइक करते रहेंगे तो मुझे दिल से बहुत खुशी होती है, और मुझे लगता है कि हाँ, मैंने जो मेहनत करी आप लोगों को ये सब चीज़ें सिखाने के लिए वो कहीं ना कहीं सफल हुई। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.